हेलो नमस्कार, मैं डॉक्टर अनमोल पटेल, डर्मेटोलॉजिस्ट हैं, hair transplant surgeon Aura Clinic Raigarh, Chhattisgarh. आज इस टॉपिक पे मैं बात करना चाहता हूँ कि young उम्र के लड़कियों में young एज हो गया है, उनके बाल काफ़ी पहले जब मोटे थे, जब बच्चे थे, उनका जो पोनीटेल ओवरऑल जो हेयर का वॉल्यूम था ज़्यादा था, लेकिन अब उनका वॉल्यूम कम होते जा रहा है। लेकिन वो समझ नहीं पा रहे हैं उनका मेन रीज़न क्या है, क्योंकि देखिए कम एज में बच्चों में क्या होती है, कोई बड़ी क्रोनिक डिसीज, लंबी बीमारी हुई नहीं है, अभी तक प्रेगनेंसी हुई नहीं है, कोई लंबे समय का मेडिसिन नहीं खाए हैं, तो आखिर क्या समस्या हो रही है जिससे उनका बाल झड़ना शुरू हो गया है और क्या-क्या ऐसे समस्याएँ मैं जो usually day to day routine life में देख रहा हूँ। अगर आप चैनल में पहली बार आए हैं तो मैं ये चाहता हूँ कि आप चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि मैं जो वीडियोस आप तक बनाते रहता हूँ वो आपको सही समय पर मिल जाएँ और उसका फ़ायदा आपको जरूर मिले। देखिए क्या होता है, जो young बच्चे आते हैं उनमें पहला चीज़ जो होता है लाइफस्टाइल का। अगर आपका लाइफस्टाइल, अगर जैसे लेट एज, लेट टाइम में सोना, लेट उठना, अगर ये है तो इसको थोड़ा सुधारें आप। दूसरा चीज़ें होते हैं कि अभी फास्ट फूड, देखिए पहले के ज़माने में भी जो हम हमारे पेरेंट्स उनके कल्चर के टाइम में भी फास्ट फूड क्या होता था, बड़ा समोसा हुआ करता था, वो कंपेरेटिवली आज के जो पिज़्ज़ा, ब्रेड ये चीज़ें आते हैं उनसे थोड़ा हेल्दी था। बेस्ट तो वो भी नहीं था, तली चीज़ें थी, लेकिन उस टाइम क्या होता था, स्लीप, डाइट पैटर्न सब अच्छी थी। तो आजकल जो डाइट आ गया है, जो पैकेट फूड ज़्यादा आ गए हैं, वो एक दूसरा कारण है। तीसरा जो रीज़न है, बच्चे थोड़े केयरलेस हैं, सही टाइम पे उनका हेयर वॉश नहीं होगा, सही टाइम पे ऑयलिंग नहीं होगा। चौथा चीज़ है उनका प्रॉपर डाइट, जिसमें कि सीजनल फ्रूट्स, अंकुरित चने, मूंग दाल, डाइट काफ़ी अच्छा नहीं है। मैं 90% लोगों को पूछ रहा हूँ, कोई भी अच्छे डाइट के लिए कोई बोलता नहीं है, कोई लोग तो दाल नहीं खाते हैं। तो जब प्रोटीन आपको अच्छी क्वालिटी की नहीं मिलेगी तो आपको hair fall की समस्याएं होंगी। पांचवा एक और कारण कि आपके स्काल्प में डेंड्रफ है, लेकिन आपको पता ही नहीं है कि डेंड्रफ इतना ज़्यादा है कि वो आपके बालों को, जड़ों को नुकसान कर रहा है। तो मैंने जो कुछ आपको रीज़न बताया है, इनको खोजने की ज़रूर कोशिश करें। ये कोई ना कोई अगर रीज़न होगा तो आपको hair fall होने की समस्याएं ज़्यादा रहेगी। अब young बच्चों में अब इसको ठीक कैसे कर सकते हैं? देखिए क्या होता है कि आप एकदम स्टार्टिंग में जंप आपको नहीं करना है कि तुरंत कोई मेडिसिन लें। सबसे पहले आप अपना ब्लड टेस्ट कराएं। इन ब्लड टेस्ट में सीबीसी, थायराइड के टेस्ट जरूर कराना चाहिए, क्योंकि ये बहुत कॉमन समस्या है। दूसरा चीज़ें, डाइट में हर दिन आप अंकुरित चने, मूंग दाल, सीजनल फ्रूट्स, गाजर, चुकंदर, मैं ऐसी जो चीज़ें हैं जो सीजनल आ रही हैं जिससे ब्लड भी बढ़ता है, हेल्दी चीज़ें होती हैं, उस डाइट को लेना स्टार्ट करें। एक खा सकते हैं तो एक भी खा सकते हैं, मिल्क लें, प्रोटीन अच्छी क्वालिटी का प्रोटीन जाएगा। जितने जो सीड वाले फ्रूट सब्जियां ऐसी होती हैं उनको ज़्यादा खाएं तो हाई रिच प्रोटीन मिलेगा, जैसे अखरोट बादाम खाएं। डाइट अच्छा रखें, पानी बहुत ज़्यादा पिए। हेयर के जो लेंथ होता है उसमें बालों में तेल लगा के रख सकते हैं, लेकिन याद रखें सिर के जड़ों में तेल ना लगाएं, बल्कि आप तेल लगा करके बाल को धो दें। और जड़ों में काफ़ी सारे अच्छे सीरम आते हैं, उनका इस्तेमाल 2-3 महीना भी आप करेंगे तो आपके हेयर पहले से हेल्दी होने शुरू हो जाएंगे। लेकिन देखिए अगर आपका प्रॉपर hair fall हो गया है, हेयर लॉस हो गया है, तो वो एक दिन में आपका hair fall कंट्रोल ना तो होगा और ना कि 2-3 महीने में नहीं होगा, आपको लंबा समय लग सकता है।
टारगेट आपको करना है कि hair fall को जस्ट कंट्रोल करना है या आपको हेल्दी हेयर चाहिए। अगर हेल्दी हेयर चाहिए तो आपको हेयर को ग्रोथ कराने में और हेल्दी बनाने में आपको समय लग सकता है, आपको थोड़ा इंतजार करना पड़ेगा। जानकारी अच्छी लगी तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। धन्यवाद।